नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम करेंगे bal vikas CDP child development and pedagogy का MCQs नंबर ये आपका थर्टीन रहने वाला है और इसके पहले ट्वेल्व MCQs हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस करने वाले हैं। ट्वेंटी में से आप लोगों को स्कोर क्या है, फीडबैक क्या है, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करना है। तो चलिए देर न करते हुए क्लास को कंटिन्यू करते हैं। पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न, आप लोगों को कमेंट करना है। एक सशक्त विद्यालय अपने शिक्षकों में निम्नलिखित योग्यताओं में से सर्वाधिक बढ़ावा देता है। प्रतिस्पर्धात्मक अभिवृत्ति की, परीक्षण करने की प्रवृत्ति की, स्मृति की या अनुशासित स्वभाव की बात करते हैं। तो एक सशक्त विद्यालय अपने शिक्षकों में निम्नलिखित योग्यताओं में सर्वाधिक बढ़ावा देता है। तो किसकी बढ़ावा देता है? एक प्रतिस्पर्धात्मक अभिवृत्ति की बढ़ावा देता है। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका दूसरा प्रश्न पूछा गया है कि व्यक्ति एवं बुद्धि में वंशानुक्रम की नाममात्र की भूमिका है, महत्वपूर्ण भूमिका है, अपूर्वानुमेय भूमिका है या आकर्षक भूमिका हो जाएगी। सभी कमेंट कीजिएगा प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी जिनका सपना है टीईटी एग्जाम को फतेह करना। jaiswal sir आप सभी का अभिनंदन करते हैं, आप सभी के माता पिता को नमस्कार और प्रणाम करते हैं, आप सभी के ज्ञान और शिक्षा को नमन करते हैं। व्यक्ति एवं बुद्धि में जो वंशानुक्रम की भूमिका होती है वह दोस्तों नाम मात्र की भूमिका होती है, वंशानुक्रम की अगर बात करते हैं। तीसरा प्रश्न स्क्रीन पर है। तीसरा प्रश्न पूछा गया है कि पिछड़े बालक ऐसे बच्चे होते हैं, जो पिछड़े बालक होते हैं किस प्रकार के बच्चे होते हैं? जिनके सीखने की गति धीमी होती है, जिनकी बुद्धिलब्धि स्तर अस्सी से नब्बे के बीच होता है, मानसिक रूप से अस्वस्थ और असंयोजित होते हैं या उपरोक्त सभी हो जाते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं कि पिछड़े बालक किस प्रकार के होते हैं। पिछड़े बालक वे कहलाते हैं जिनके सीखने की गति धीमी होती है, धीमी प्रवृत्ति से सीखते हैं, जिनकी बुद्धिलब्ध अस्सी से नब्बे के बीच होता है, यानी समान स्तर से नीचे होता है, मानसिक रूप से स्वस्थ और जो असंयोजित बालक होते हैं वे भी पिछड़े बालक बालक कहलाते हैं। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन जो है ये सभी पिछड़े बालक के बच्चे के कारण होते हैं। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन यहाँ पे जो डी ऑप्शन दिया गया वह हमारा सही हो जाएगा। इसी के साथ ही हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, विग व हेट खाली स्थान की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द परिवर्तन, परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। तो ये जो खाली स्थान है यहाँ पे हमें बताना है क्या यहाँ पे शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या प्रौढ़ावस्था होने वाला है। तो साथियों बिग हेट की जो विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला जो शब्द है वह कहलाता है किशोरावस्था, और यह अवस्था हमारी कहलाती है बारह से लेकर अठारह वर्ष तक की अवस्था कहलाती है। तो बिग व हेट के अनुसार किशोरावस्था की विशेषताओं की सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। तो यहाँ पे आप लोगों का राइट ऑप्शन हो जाएगा किशोरावस्था, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न स्क्रीन पर है। मान लीजिए आप विद्यालय शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष हैं और आप अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले विद्यालयों की शिक्षा संपूर्ण गुणवत्ता को सुधारने के लिए क्या योजना बनाएंगे, इस प्रकार का प्रश्न कहलाएगा। इस प्रकार का प्रश्न निम्न स्तरीय अभिसारी उदाहरण कहलाएगा, निम्न स्तरीय अपसारी कहला जाएगा, उच्च स्तरीय अभिसारी कहलाएगा या उच्च स्तरीय अपसारी कहलाएगा। तो निम्न और उच्च स्तरीय अभिसारी और अपसारी में प्रश्न है। तो प्रश्न एक बार रिपीट करते हैं। मान लीजिए आप विद्यालय शिक्षा के बोर्ड के अध्यक्ष हैं और आप अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले विद्यालयों की शिक्षा संपूर्ण गुणवत्ता को सुधारने के लिए क्या योजना बनाएंगे, इस प्रकार का जो प्रश्न कहलाता है वह उच्च स्तरीय हमारा अपसारी कहलाता है। तो यहाँ पे जो हमारा डी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न है कि मानव विकास किन दोनों योगदान का परिणाम होता है? अभिभावक एवं अध्यापक का, सामाजिक सांस्कृतिक कारकों का होता है, वंशानुक्रम एवं वातावरण का होता है या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्वज्ञ व्याख्याता लोग हैं कि मानव विकास किन दोनों योगदान का परिणाम होता है, तो वंशानुक्रम एवं वातावरण का। ये काफ़ी बार आपके ctet में आया हुआ प्रश्न है और अदर टीटी एग्जाम में भी पूछा गया प्रश्न है, इसलिए सी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। इस प्रश्न को हम वीवीआईपी कैटेगरी पर रखेंगे। अगला प्रश्न है कि लड़कियों में बाह्य परिवर्तन किस अवस्था में होने लगता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। तो आप सभी लोग जानते हैं इस अवस्था से सभी आप गुजर चुके हैं। लड़कियों में बाह्य परिवर्तन की अवस्था जो कहलाती है वह कहलाती किशोरावस्था। सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है कि बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में माता-पिता को भूमिका निभानी चाहिए। माता-पिता अभिभावक की जो भूमिका है बच्चों के सीखने में नकारात्मक होनी चाहिए, अग्रोन्मुखी होनी चाहिए, सहानुभूतिपूर्ण होनी चाहिए या तटस्थ होना चाहिए। ये भी आपके ctet में आया हुआ प्रश्न है, ये भी आप लोगों को नोट कर लेना, ठीक है। यहाँ पे राइट ऑप्शन अग्रोन्मुखी होना चाहिए। कोई भी बच्चा हो उसके अभिभावक माता-पिता की जो है भूमिका जो है एक अग्रोन्मुखी की भूमिका होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप लोगों का भी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की, मूल्यांकन किया जाना चाहिए। देखिए जब भी हम पढ़ते हैं, कुछ सीखते हैं, उनका मूल्यांकन होता है। तो मूल्यांकन किस प्रकार से करना चाहिए आप लोगों को कमेंट करके बताना है। मूल्यांकन से बच्चे पढ़ेंगे, इससे बच्चों की उपलब्धि का पता लग चल पाता है, या बच्चों को सीखने के स्तर का ज्ञान होता है, या शिक्षकों की उपलब्धि का पता लगता है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि मूल्यांकन किस प्रकार के किया जाना चाहिए। तो मूल्यांकन जो है बच्चों के सीखने के स्तर का ज्ञान होता है, ठीक है। मूल्यांकन होने से तभी तो पता चल पाता है कि बच्चे ने कितना सीखा है, ठीक है, उसके स्तर का ज्ञान का मूल्यांकन हो जाता है, ठीक है। तो सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
इसी के साथ ही हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, विकास के संबंध में गलत कथन को चयन करना है, यानी तीन हमारे कथन सही दिए रहेंगे और एक कथन गलत है। तो हम पहले सही कथन की बात करते हैं। तो विकास का जो संबंध होता है वह सार्वभौमिक प्रक्रिया से होता है, दिशा सिर से पैर की ओर होता है और वर्तुल, वर्तुलाकार गति पर होता है। तो विशिष्ट से सामान्य की ओर विकास नहीं होता, विकास जो है आपके विशिष्ट से सामान्य की ओर बिल्कुल नहीं होता है। तो यह आपके विकास के संबंध में गलत कथन हो जाएगा। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है, सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, टॉप ट्वेंटी की यह क्लास है। टॉप ट्वेंटी MCQs में आप लोगों का स्कोर क्या है नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करना है। प्रश्न पूछा जा रहा है, बहुत ही सिंपल साधारण सा प्रश्न है। एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है, महान व्यक्तियों के बारे में बोलकर, अनुशासन की अनुभूति को विकसित कर, आदर्श रूप में बर्ताव करके या उन्हें अच्छी कहानियां सुनाकर कर सकता है। तो आप सभी लोग जानते हैं, आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं शिक्षक बंधु हैं कि एक शिक्षक जो है विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को किस प्रकार से विकसित कर सकता है, तो आदर्श रूप में बर्ताव करके विकसित कर सकता है। सी वाला ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों का सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, बालक का जो विकास होता है वह परिणाम होता है, वंशानुक्रम का होता है, वातावरण का होता है, वंशानुक्रम वातावरण की अंतःक्रिया का होता है या आर्थिक कारकों का होता है। तो आप सभी लोग जानते हैं बालक के जो विकास परिणाम कहलाता है वह हमारे वंशानुक्रम वातावरण की अंतःक्रिया का कहलाता है। यहाँ पर आप लोगों का right option number C option हो जाएगा। इसी के साथ ही हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, उत्सुकता परीक्षण इनमें से किसका घटक होता है? सृजनात्मकता का, अभिप्रेरण का, रुचि का या बुद्धि का होता है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि उत्सुकता जो परीक्षण है यह किसका घटक कहलाता है, तो यह सृजनात्मकता का घटक घटक कहला जाता है। यहाँ पे हमारा कौन सा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही हम बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। मन तथा शरीर का विकास, शरीर तथा हड्डियों का विकास, शरीर तथा हृदय का विकास, आत्मा तथा मांसपेशियों का विकास। तो आप सभी लोग जानते हैं मानव जीवन की जो मनोभौतिक एकता कहलाती है वह कहलाती है मन तथा शरीर का विकास। जी हाँ, मनोभौतिक से संबंध होता है, मन और भौतिक मतलब शरीर, ठीक है। तो मानव जीवन की मनोभौतिक जो एकता कहलाती है मन तथा शरीर का विकास कहलाता है। यहाँ पर आप लोगों का जो पहला ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। I hope सभी प्यारे मित्र प्रत्येक प्रश्न को अच्छे तरीके से अटेंड कर रहे हैं, फीडबैक कर रहे हैं। अगला प्रश्न है कि बुद्धि के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सर्वाधिक उपयुक्त होगा? कि बुद्धि मूल रूप से स्नायुतंत्र संबंधी कार्यप्रणाली है, फॉर एग्जाम्पल प्रक्रमण की गति, संवेदी विभेद, ये हो गए। दूसरी है बुद्धि विद्यालय में अच्छा प्रदर्शन करने की योग्यता है। तीसरी बुद्धि बहुआयामी है, इसमें कई पहलू निहित होते हैं। और चौथी आपकी कहलाती है बुद्धि को केवल मानकीकृत बुद्धिलब्ध परीक्षणों के आयोजन के द्वारा विश्वसनीय रूप से निर्धारित किया जा सकता है। तो सभी लोग कमेंट करके बताइए यहाँ पर जो सर्वाधिक उपयुक्त कथन होगा बुद्धि के बारे में क्या दिया गया है। तो बुद्धि के बारे में हमारा सर्वाधिक उपयुक्त कथन कौन सा दिया गया कि बुद्धि बहुआयामी है और इनमें क्या होते हैं, कई पहलू निहित होते हैं। यहाँ पे जो आपका सी वाला ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। नो डाउट, आई होप आप लोग प्रश्न को समझ गए होंगे, उत्तर को भी समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। लगभग आपके पंद्रह प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं, पांच प्रश्न और कंप्लीट करेंगे, पूरी एक क्लास कंप्लीट करेंगे। दोस्तों वह कौन सा स्थान है जहाँ बच्चे की संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है? क्या वह खेल का मैदान है, क्या विद्यालय एवं कक्षा का पर, पर्यावरण हो जाएगा, या सभागार हो जाएगा, या घर हो जाएगा? तो आप सभी लोग जानते हैं ऐसा स्थान जहाँ बच्चे की संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है वह स्थान विद्यालय के साथ साथ कक्षा का पर्यावरण इन्वायरमेंट भी होता है, ईवीएस भी होता है। ठीक है, आई होप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है प्रतिबिंब, अवधारणा, प्रतीक एवं संकेत, भाषा, शारीरिक क्रिया का और मानसिक क्रिया अंतर्निहित होते हैं। देखिए जो आपकी स्क्रीन पर ये दिए गए हैं प्रतिबिंब, अवधारणा, प्रतीक और संकेत, भाषा और शारीरिक क्रिया और मानसिक क्रिया, ये जो क्रियाएं हैं ये अंतर्निहित होते हैं। किस में अंतर्निहित होते हैं? अनुकूलन में होते हैं, प्रेरक प्रेषी विकास में होते हैं, समस्या समाधान में होते हैं या विचारात्मक प्रक्रिया पर होते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं जो आपका प्रतिबिंब, अवधारणा, प्रतीक और संकेत, भाषा, शारीरिक क्रिया और मानसिक क्रिया अंतर्निहित होते हैं, यह हमारे विचारात्मक प्रक्रिया कहलाती है। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ ही हम बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की कि अधिगम में आकलन किस लिए आवश्यक होता है। जो अधिगम है हम लोग सीखते हैं, ठीक है, उसमें जो आकलन होता है उस जो है किस लिए आवश्यक होता है? ग्रेड एवं अंकों के लिए होता है, जांच परीक्षण के लिए होता है, प्रेरणा के लिए होता है, या पृथक्करण और श्रेणीकरण के उद्देश्यों को प्रोत्साहन देने के देने के लिए होता है। तो आप सभी लोग जान गए होंगे, आपने कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर कमेंट कर दिया होगा। तो इसका राइट आंसर जान लेते हैं। अधिगम में आकलन किस लिए आवश्यक होता है? प्रेरणा के लिए। प्रेरणा फॉर हम बात करेंगे मोटिवेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों का राइट ऑप्शन सी ऑप्शन हो जाएगा जो ऑलरेडी आपके स्क्रीन पर दिया गया है। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। सीखना समृद्ध हो सकता है। देखिए कोई सारी चीज़ें हम सीखते हैं तो वह समृद्ध कैसे हो सकता है? वास्तविक दुनिया से उदाहरण को कक्षा में लाया जाए, इसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करें और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाएं। कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सामग्री, टीचिंग एड्स का प्रयोग किया जाए, या कह सकते हैं कि शिक्षक विभिन्न प्रकार के व्याख्यान और स्पष्टीकरण एक्सप्लेशन का प्रयोग करें या कक्षा में आवधिक परीक्षाएं जो प्रीडिक्ट टेस्ट होते हैं उनमें अपेक्षित ध्यान दिया जाए। तो राइट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा? देखिए, सीखना समृद्ध अर्थात मजबूत कब हो सकता है? ठीक है, तो सीखना समृद्ध मजबूत तभी हो सकता है जब वास्तविक दुनिया के उदाहरण को कक्षा में लाया जाए, जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करें और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाएं। तो यहाँ पे आप लोगों का राइट ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। और इस MCQs का लास्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है, ट्वेंटी नंबर प्रश्न है जो आप लोगों को मॉक क्वेश्चन के रूप में दिया जाएगा। ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए अब जान लेते हैं प्रश्न क्या पूछा गया है। संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी होती है, यह मानसिक विकास है, शारीरिक विकास है, ध्यान का विकास है या भाषा का विकास हो जाता है। तो आप सभी लोग जानते हैं संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी होती है, ये किसका विकास है? ये आपको MCQs है, मॉक क्वेश्चन है, आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है। साथ ही साथ ट्वेंटी क्वेश्चंस में आप लोगों का फीडबैक क्या है, आप लोगों का स्कोर क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करना है। मैं आपके साथ jaiswal sir मिलता हूं आपकी अगली क्लास पर, अगली वीडियो पर। तब तक के लिए सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।